गड़ा गया जनोसाइड करकर पूरे दुनिया के सामने प्रूव भी करेंगे कि जनोसाइड नहीं हुआ और कुछ नहीं कर सकेंगे हम लोग हम लोग जो सोच रहे हैं ना सब को पता किसी को पता भी नहीं चलेगा भूआ करके उसको इस तरीके से दबाए जाएगा ये रियालिटी है मैं आखिर में तीन बात आपके सामने रख कर मैं मेरी बात को यहां पर खतम करता हूँ आने वाले दिनों में जो मैं पूरा आपको प्रॉसेस बताया है आने वाले दिनों में क्या होने वाला है आने वाले दिनों में आप तीन तरीके के प्रॉब्लम्स देखने वाले हों आप मैं हम सब लो इंडिया के मुसलमान तीन तरीके के प्रॉब्लम्स देखें गेa कि टीन तरीके से मुसलिम कम्योटी को प्रॉब्लम्स के जायेंगे पहला तरीका होगा जिसमें government खु़्द policies बनाकर government खुद कानून बनाकर anti-muslim legislations बनाकर मुसल्मानों को target करेगी. पहला तरीका यह होगा. उसका एक example आपने देखा C.A.N.R.C. और ऐसा आप मत समझ यह के कानून को anti-muslim कानून लगा. Anti-muslim कानून वो लोग नहीं लाएंगे. एक general कानून लेके आएंगे. लेकिन उस कानून का implementation होगा. वो implementation इस तरीके से होगा कि सिर्फ और सिर्फ muslim को ही target किया जाएगा. अब C.A.N.R.C. के बारे में क्या बोल रहे हैं? C.A. कानून मुसल्मानों के लिए हैं क्या? वो तो general कानून है. आप लोग क्यों डर रहे हैं? क्या होगा पता है? N.P.R. बनाया जाएगा. N.P.R. तो national level पे होता है. N.P.R. के नीचे क्या होता है? D.P.R. होता है. D.P.R. के नीचे क्या होता है? L.P.R. होता है. L.P.R. बनाने की local population position बनाने की जिम्मेदारी किसको है पता है आपको? LPR बनाने की जिम्मेदारी आपके ताशिलदार किये पंचायत आफिस में बैटने वाला ताशिलदार को है उस ताशिलदार को सिर्फ टारगेट दिया जाएगा टारगेट क्या है अगर सव अप्लिकेशन साते हैं सव में 20 अप्लिकेशन को डाउटफुल करना है बस उसके रिए कुछ नहीं है उसको सिर्फ सव में से 20 अप्लिकेशन को डाउटफुल बनाना है फिर आप 20 साल प्रूव करों तो कानून वो लोग स्पेसिफिक नहीं लेके आएंगे जनरल कानून लाएंगे लेकिन उस जहां कानून का इंप्लिमेंटेशन मुसल्मानों के अगेंस्ट होगा ये टाइरेक गवर्मन्ट मिचिनिरी के तरफ से होने वाला है हो रहा है दूसरा जो प्रॉब्लम्स उनों क्रियेट करेंगे गवर्मन्ट एजनसी को इस्तामाल करके जो मुसल्मान बात करते हैं जो मुसल्मान इनके खिलाफ आवाज उटाते हैं उनको गवर्मन्ट एजन्सी उसको लेकर या तो साइलेंस कराये जाएगा या तो जेलों में डाला जाएगा ये यूए पी ए, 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 डी क्या है अभी बुल्डोजर क्या है अभी बुल्ड़ोजर किसके घ़रों पर चल रहा है ये जब आकर मुहले पर हमला होता है ना, हमला होने के लगद चन्द लोग रुकते हैं वाँ पर हमला होने नहीं देते हैं उनको identify करके उनके घरों पर बुल्डोजर चलाया जा रहा है एक message है जो भी हमारे plan के सामने रुकेगा उसके घर को हम क्या करेंगे बुल्डोस कर देंगे उसके घर को हम बुल्डोस करेंगे आप इसा मत समझे है रैंडम बुल्डोस हो रहा है यह जबरदस strategy है बुल्डोसर का जबरदस strategy है यह strategy से क्या होने वाला है हर आदमी क्यों मैं जाके दूसरों के लिए बात करना क्यों मैं मैं कौम के लिए बात करना मैं सामने आया तो मैं नोटेड हो जाऊंगा नोटेड होने से मेरा घर डिमॉलिश हो जाएगा कोई आने वाला नहीं है यह बुल्डोजर स्ट्राटजी है यह NIA को यूज किया जाएगा ED को यूज किया जाएगा पुलिस को यूज किया जाएगा यह सेकेंड स्टाइल है जिसमें एजन्सी को इस्तामाल किया जाएगा और तीसरा जिस तरीके से प्रॉब्लम क्रेट जाएगा तीसरा तरीका फिजिकल होगा जिसमें एक मॉब आएगी वेल प्रिपेर्ड होकर एक थोटा ट्रेलर जो उन्होंने राम नवमी के टाइम दिखाया उस तरीके के जो जनोसाइड जनोसाइड धर्म संसत में लोग बोल रहे हैं वो जनोसाइड का उलोग प्रैक्टिकल इंप्लिमेंटेशन करेंगे और ऐसा भी मत सोचिये पूरे इंडिया में एक साथ होगा पूरे इंडिया में एक साथ ने होगा इंडिया में बहुत सारे ऐसे जगे हैं जो वलनरेबल से थोड़े वो लोग स्टेट वाइस भी नहीं करेंगे वो लोग लोकालिटी वाइस करेंगे लोकालिटी वाइस करेंगे महले वाइस करेंगे सिटी वाइस वाइस वो लोग करेंगे यह तीन तरीके से प्रावलम आ रहा है अब मैं बता रहा हूँ ये तीन तरीके का problem phase भी किया जा सकता है इसा नहीं ये phase नहीं कर सकते phase भी किया जा सकता है government जब policy बनाती है उस policy को phase करने का तरीका है जो C.A.N.R.C. के वक्ट जिस तरीके से हमने phase किया वैसा phase करने के लिए ready होना है अस्ते पर उतरना है मुसलसल democratic democratic demonstrations में हमें जाना है उस demonstration के तुरू अगर cases पढ़ते हैं cases के लिए ready होना है जान जाती है जान जाने के लिए भी ready रहना है मैं हमेशा बोलता हूँ आज आप और मैं NPR हमारे घरों में नहीं आया क्यों नहीं आया पता है 22 लोग जान दिये इसलिए कौन से बड़े Muslim leader के speech के वज़े से कौन से बड़े Muslim संगण के काम के वज़े से बचकर नहीं है हम लोग बचकर रहे हूँ 22 लोग जो जान दिये उनके वज़े से बचकर। जो लोग जैलों के अंदर है ना UAP है उनके वज़े से आप और मैं बचकर है यह कौन से बड़े लीडरों ने नहीं बचाया किसी तंजीम ने नहीं बचाया वहाँ पर जो लोग रुके जमीन पर उत्रे